टोल्ट डजन से ब्लैंक बरेंगे यहां पर डोल्ट और डजन जब हमारा जो सब्जेक्ट होता है वो आ, वी, यू, दे ये personal pronoun आते हैं तो हम don't, do not का short form don't use करते हैं और जब हमारा subject third person singular pronoun जैसे कि he, she, it और singular noun अगर आएगा तो हम यहाँ पर don't, does not का short form doesn't use करेंगे तो जब कब don't और कब doesn't आता है यहाँ में इस blank में भरना है तो यहाँ पर पहली blank है mark blank like मतलब mark जो है वो third person singular noun है तो हम यहाँ पर does not का short form doesn't बढ़ेंगे तो next blank है you blank it मतलब you जो है जैसे मैंने कहा I, V, U, they यू के साथ हम don't, do not का short form don't बढ़ते हैं तो यहाँ पर don't आएगा थर्ड है mark and I मतलब यहाँ पर mark एक person है और एक खुद मैं हूं तो mark and I मतलब यह plural हमारा subject हो गया तो यहाँ पर हम don't do not का short form don't worry और लास्ट ब्लैंक है दे ब्लैंक शिंग मतलब दे जैसे मैंने कहा I, V, U, they इसके साथ हम don't का short form don't worry उम्मीद करता हूं आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा अगर यह वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक शेयर और सप्लाइब करना ना भी तेंक्यों